जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम दो रोटी का एक ऐसा उपाय बता रहे जिसके करने से आपकी संतान प्राप्ति में आ रही सभी बाधाएं दूर होंगी। दोस्तों, अगर आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही या फिर आपका गर्भ नहीं ठहरता या बार-बार गर्भपात हो जाता है या फिर आपको सिर्फ कन्या संतान हो रही है, पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, या किसी भी तरह से अगर आपके ऊपर किया कराया है या किसी ग्रह दोष के कारण आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो आप इस छोटे से उपाय को जरूर करके देखिएगा। सिर्फ सात दिन के अंदर आपको इसका प्रभाव दिखना प्रारंभ हो जाएगा। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस उपाय को आपको शुक्रवार के दिन से ही शुरू करना है। जब भी आप शुरू कर रहे हैं तो शुक्रवार के दिन से ही करना है। आपको देखिए, चने का आटा यानी बेसन लेना है और गेहूं का आटा लेकर आपको दो रोटी बनानी है। यानी बेसन को और गेहूं के आटे को मिलाकर आप दो रोटी बनानी है। अगर आपको दो रोटी बनानी है, अगर आपने सब्जी भी बनाई है तो आप सब्जी रखकर किसी भी गरीब को या किसी भी अन्य व्यक्ति को आपको दे देना है जो उसे खा ले। दोस्तों, अगर आपको कोई गरीब व्यक्ति नहीं मिलता है तब आप रोटी के ऊपर गुड़ रखकर मतलब गाय माता को खिला दें। इसको आपको लगातार शुक्रवार से शुक्रवार तक करना है, यानी पूरे सात दिन तक आपको कंटिन्यू करना है। दोस्तों, कोशिश करें अगर कोई गरीब मतलब इंसान मिल जाता है तो आपको उसे दे देना है। तब आप रोटी के ऊपर कोई भी सब्जी रखकर, कुछ भी रखकर मतलब उसको दे दें जिससे वो खा ले। नहीं मिलता तब आपको गाय माता को मतलब रोटी के ऊपर गुड़ रखकर गाय माता को खिला देना है। आप अपनी इच्छा बोलकर गौ माता को खिला दें। इस उपाय को आपको लगातार सात दिन तक करना है, यानी शुक्रवार से शुरू करके शुक्रवार तक करना है। देखना इसका प्रभाव आपको अवश्य ही दिखेगा। अगर आपके ऊपर किसी तरह का भी किया कराया है या किसी भी तरह से संतान प्राप्ति में रुकावट आ रही है, पुत्र प्राप्ति में रुकावट आ रही है या किसी ग्रह दोष का प्रभाव आपके ऊपर है तो निश्चित ही वो दूर हो जाएगा। दोस्तों, इस छोटे से उपाय को करें और लाभ प्राप्त करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।